Hello guys, welcome back to my channel smart study. Guys, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर फोर करेंगे, जो कि क्लास एट्थ की है और विषय है हिंदी। ये worksheet 15april2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। ये वर्कशीट जो लास्ट ईयर वर्कशीट आई थी, सेम वर्कशीट है, चाहे तो आप उस वीडियो से कर लीजिए, चाहे आप इस वीडियो से कर लीजिए। लाख की चूड़ियाँ भाग चार। बच्चों, जब बहुत दिनों के बाद लेखक अपने गांव आया, तब लेखक के बीच जो बातचीत हुई उसी को हम इस कार्यपत्रक में पढ़ेंगे। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखने का प्रयास करेंगे। हमने देखा था कि लेखक जब अपने मामा के घर आता था तो उसने वहाँ वो बदलू से मिला जो लाख की चूड़ियाँ बनाता था, और जो बदलू है वो लाख की गोलियाँ लेखक को देता था। लेकिन कुछ वर्षों तक जब लेखक के फादर का ट्रांसफ़र कहीं और हो गया तो वो अपने ना, नाना के पास नहीं आ पाया, अपने मामा के पास में नहीं आ पाया और वो बदलू से नहीं मिला। जब कुछ सालों के बाद आया तो उसे याद ही नहीं रहा कि बदलू के बारे में, क्योंकि काफ़ी टाइम बाद आया था ना, क्योंकि वो उस समय अब छोटी छोटी गोलियों से खेलना बंद कर चुका था, तो उसे याद ही नहीं रहा। तो अचानक उसकी जो कज़न है वो जब गिर जाती है और कांच की चूड़ियाँ उसके हाथ से टूटती है, तब उसे बदलू के बारे में ध्यान आता है और वो उससे मिलने के लिए जाता है। और वहाँ पर देखते हैं फिर आगे क्या होता है। नमस्ते बदलू काका, मैंने कहा नमस्ते भैया। उसने मेरी नमस्ते का उत्तर दिया, उठकर खाट पर बैठ गया और वो उस समय खाट पर लेटा हुआ था। जैसे ही जब लेखक गया उसके पास तो वो उठकर बैठ गया, परंतु उसने मुझे पहचाना नहीं और देर तक मेरी तरह निहारता रहा। मैं हूँ जन्मदिन काका। देखो क्या कहता है, मैं हूँ जनार्दन काका, आपके पास से गोलियां बनवा कर ले जाता था। मैंने अपना परिचय दिया। उसने कहा मैं जनार्दन हूँ, मैं आपके पास वो कांच की गोलियां बनवा, लाख की गोलियां बनवाता था। बदलू फिर भी चुप रहा, मानो वह अपने स्मृति पटल पर अपने अतीत के चित्र उतार रहा हो, मतलब वो याद कर रहा हो। वह एक तब वह एकदम बोल पड़ा, आओ आओ लल्ला बैठो, क्योंकि वो उसे लल्ला कहकर पुकारता था लेखक को, तो वो कहता आओ आओ लल्ला यहाँ बैठो। बहुत दिन बाद गांव आए, हाँ इधर आना ही नहीं हो सका काका, मैंने चारपाई पर बैठते हुए उत्तर दिया। लेखक कहता भी कुछ टाइम से आ ही नहीं पाया यहाँ पर। कुछ देर फिर शांति रही। मैंने इधर उधर दृष्टि दौड़ाई, न तो मुझे मचिया नजर आई और न ही भट्टी। आजकल काम नहीं करते काका, मैंने पूछा। तो लेखक ने बदलू से पूछा भाई आजकल काम नहीं करते क्या? नहीं लल्ला, काम तो कई साल से बंद है, मेरी बनाई हुई चूड़ियाँ कोई पूछे तब ना। वो कह रहा है भाई कोई मेरी बनाई हुई चूड़ियाँ पहनता ही नहीं ना, काम तो जो वो करता था लाख की चूड़ियाँ बनाने का वो कई साल से बंद है। गांव-गांव में कांच का प्रचलन हो गया है। वह कुछ देर चुप रहा और फिर बोला, मशीनी युग है ना लल्ला, आजकल सब काम मशीन से होता है, खेती भी मशीन से जोते जाते, खेत भी मशीन से जो जोते जाते हैं, फिर जो सुंदरता कांच की चूड़ियों में होती है वह लाख में कहाँ संभव। मतलब वो अपने अंदर ही मन ही मन, मतलब लेखक से बात कर रहा था भी आजकल तो मशीनी का युग है, मशीनी से, मशीनों से सारे काम हो रहे हैं। जैसे कि जो खेत हैं वो भी मशीनों से जोते जा रहे हैं, चूड़ियाँ जो कांच की है उसमें अच्छे अच्छे डिज़ाइन बनाए जा रहे हैं, वो लाख की चूड़ियों में कहाँ संभव है। लेकिन कांच बड़ा खतरनाक होता है, बड़ी जल्दी टूट जाता है, मैंने कहा। तो उसने कहा भाई कांच तो अच्छा नहीं होता, वो जल्दी टूट जाता है।
नाजुक तो फिर होता ही है ना लल्ला। कहते कहते उसे खांसी आ गई, वह देर तक खांसता रहा। मुझे लगा उसे दमा है। अवस्था के साथ साथ उसका शरीर ढल चुका था। उसके हाथों और माथे पर नसें उभर आई थी। जाने कैसे उसने मेरी शंका भाप ली और बोला, दमा नहीं है मुझे, फसली खांसी है। उसको लगा कि इसे दमा है। वो कहता नहीं नहीं दमा नहीं है, ये फसली खांसी है, यही महीने दो महीने से आ रही है, दस पंद्रह दिन से में ठीक हो जाएगी। मैं चुप रहा। मुझे लगा कि उसके अंदर कोई बहुत बड़ी व्यथा छुपी है। मैं देर तक सोचता रहा कि मशीनी युग में कितने हाथ काट दिए हैं, मशीनी युग में कितने हाथ काट दिए हैं, मतलब कि मशीनी युग के आ जाने से कितने लोग बेरोजगार हो गए हैं। फिर कुछ देर शांति रही, मुझे अच्छी नहीं लगी। आम की फसल अब कैसी है काका? वो पूछता भाई आम की फसल अब कैसी है? कुछ देर पश्चात मैंने बात का विषय बदलते हुए पूछा, मतलब काफ़ी रोज़गार की बात हो रही तो उसने विषय बदलते हुए पूछा भाई आम की खेती अब कैसी है? अच्छी है लल्ला, बहुत अच्छी है। उससे लहलाकर उत्तर दिया और अंदर अपनी बेटी को आवाज़ दी, अरे रज्जो लल्ला के लिए आम तो ले आओ। फिर मेरी ओर मुखातिब होकर बोला, माफ़ करो लल्ला, मुझे आम खिलाना भूल गया। भाई मैं वो कह रहा माफ़ करो, क्योंकि जब वो छोटा था आता था तो वो उसे आम खिलाता था, तो वो कहता कि माफ़ करो लल्ला, मैं आम खिलाना भूल गया। नहीं नहीं काका, आम तो इस साल बहुत खाए हैं। वाह वाह, बिना आम खिलाए कैसे जाने दूंगा तुमको। मैं चुप हो गया। मुझे वे दिन याद आए जब वह मेरे लिए मलाई बचाकर रखता था। तो कहते भी मुझे वो दिन याद आए जब वो मलाई बचा कर रखता था। गाय तो अच्छी है ना काका? मैंने पूछा। गाय कहाँ है लल्ला, दो साल हो गए बेच दी, कहाँ से खिलाता। इतने में रज्जो उसकी बेटी अंदर से एक डलिया से ढेर सारे आम ले आई। वो कहते कि भाई जो गाय थी वो सही है जो उसकी मलाई, दूध की मलाई खिलाता था। कहते कहाँ है गाय, अब तो वो बेच दी, मतलब कहाँ से खिलाता, अब उसकी आमदनी कम हो गई थी क्योंकि लाख की चूड़ियाँ नहीं बन रही थी ना। तभी उसकी बेटी आम ले आती है। यह तो बहुत है काका, इतने कहाँ खा पाऊंगा। मैंने कहा वाह वाह। वह हंस पड़ा, शहर ठहरे ना, शहरी ठहरे ना, मैं तुम्हारी उम्र का था तो इससे चौगुने आम एक वक्त में खा जाता था। वो कहता भी शहरी हो ना तुम, इतने आम नहीं खा पाओगे, जब मैं तुम्हारी उम्र का था तो मैं तो खा जाता था। आप लोगों की बात और है, मैंने उत्तर दिया। अच्छा बेटी, लल्ला को चार पांच आम छांट कर दे दो, सिंदूरी वाले, मतलब अच्छे वाले आम दे दो। देखो लल्ला कैसे हैं, इसी साल ये पेड़ पर तैयार हुए हैं। रज्जो ने चार पांच आम अंजलि के लेकर मेरी ओर बढ़ा दिए। आम लेने के लिए मैंने हाथ बढ़ाया, मेरी निगाहें एक क्षण पे उसके हाथों पर ठिठक गई। गोरी गोरी कलाइयों पर लाख की चूड़ियाँ बहुत ही फब रही थी। उसने उसके हाथ उस क्योंकि वो तो लाख की उसके फादर बना रहे थे तो लाख की चूड़ियाँ ही पहनेगी। बदलू ने मेरी दृष्टि देख ली और बोला, यही आखिरी जोड़ा था जमींदार साहब की बेटी के विवाह पर दस आने पैसे मुझको दे रहे थे, मैंने जोड़ा नहीं दिया, कहा शहर से ले आओ। मैंने आम ले लिया और खाकर थोड़ी देर पश्चात चला गया। अब देखो क्या कह रहे हैं कि वो उन बहुत कम कीमत दे रहे थे, जो चूड़ी बनाई थी ना उसने, बदलू ने जो लाख का कड़ा बनाए थे, जो चूड़ी बनाई थी, वो बहुत कम कीमत पर जमा जमींदार दे रहे थे। तो उसने कहा भाई तुम शहर से ले आओ, मैं नहीं दूंगा ये। तो मुझे प्रसन्नता हुई कि बदलू ने हार मानकर भी हार नहीं मानी। इसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों के जैसा ना था जो आसानी से टूट जाए। तो देखो लेखक क्या कह रहा है कि बदलू ने बहुत मेहनत की, उसे मतलब उसने ये नहीं शुरू किया कि भाई अपना व्यवसाय बदल दे। उसका पैतृक पैसा था, हमने देखा था कि पैतृक पैसा था, मतलब उसके फादर, उसके फादर भी यही काम करते थे, तो उसने अपना काम नहीं छोड़ा, जिस काम से वो लगे हुए थे वही लगे रहे। तो उसने क्या क्या कांच की चूड़ियाँ बनाना उसने शुरू नहीं किया, उसने वही चूड़ियाँ वो उसने अपनी खेती करनी शुरू कर दी। तो मतलब उसने हार मानकर भी हार नहीं मानी, अभी भी उसमें हिम्मत थी। उसकी बेटी वो चूड़ी पहन रही थी ना कि उसने किसी को कम पैसे में भी वो दे दी, क्योंकि मेहनत ज़्यादा थी ना वहाँ पर। अब हम करते हैं इसके प्रश्न उत्तर। बहुत ही आसान प्रश्न है। बदलू के मन में ऐसी कौन सी व्यथा थी जो लेखक से छिपी ना रही? कौन सी व्यथा थी कि वो मतलब अब कोई चूड़ियाँ कांच की चूड़ियाँ सभी पहनते ले, उसकी जो व्यवसाय था वो बंद हो चुका था, तो ये व्यथा थी जो लेखक से छुपी नहीं रही। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो देखिए क्या होगा इसका आंसर। मशीनी कांच की चूड़ियों का चलन बढ़ जाने से बदलू की लाख की चूड़ियाँ अब कोई ना खरीदता था, इसी कारण उसकी चूड़ियों का काम बंद हो गया था। यही व्यथा थी जिसे बदलू लेखक के समक्ष छिपा ना सका, लेखक के सामने जो रखी थी वो उससे छिपा ना सका। देखो क्या लिखेंगे आप, मशीनी कांच की चूड़ियों का चलन। अब क्या हुआ था, मशीनी जो कांच की चूड़ियाँ थी उनका चलन बढ़ गया था और जो लाख की चूड़ियाँ थी अब कोई नहीं खरीदता था, इसके कारण जो चूड़ियों का काम था बदलू का वो बंद हो गया था। यही व्यथा थी जिसे बदलू लेखक से, यहाँ के समक्ष की जगह लिख दीजिएगा, छः से छिपा ना सका। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर टू। प्रश्न नंबर टू देखो क्या कहता है, मशीनी युग से बदलू के जीवन में क्या क्या बदलाव आए। उसका कामकाज ही ठप हो गया बेटा, है ना। देखो उसमें क्या कहा, उसका कामकाज ही ठप हो गया ना, वो जो चूड़ियाँ बना रहा था वो ही नहीं बना पाया। तो आइए करते हैं इसका आंसर। तो देखिए क्या होगा इसका आंसर। मशीनी युग के से बदलू के जीवन में यह बदलाव आया कि बदलू का व्यवसाय बंद हो गया। यहाँ पे गया कर दीजिएगा। क्या हुआ, बदलू का जो व्यवसाय था वही बंद हो गया। काम न करने से उसका शरीर भी ढल गया था, उसके हाथे माथ, हाथों माथे पर नसें उभर आई थी। अब वह बीमार भी रहने लगा था। अब देखो थोड़ा बूढ़ा हो गया था, तो अब क्या हुआ था, उसका सबसे बुरा असर तो क्या होता, उसका व्यवसाय बंद हो गया था, उसका शरीर ढल गया था, माथे हाथों पर नसें उभर आई थी और वह बीमार भी रहने लग गया था। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन, मशीनों के आने से हमारे जीवन में क्या बदलाव आए हैं? मशीनों से होने वाली दो हानियाँ और दो लाभ के बारे में बताइए। देखो जीवन जो है आसान हो गया है, काम जल्दी जल्दी होने लगा है, और हानियाँ क्या हो जाएंगी इसकी? देखो हानियाँ ये हो जाएंगी कि भाई देखो जो लोगों के रोज़गार छिन गए हैं, लोगों को क्या पहले ज़्यादा काम लोग करते थे, अब लोगों के रोज़गार छिन रहे हैं। तो ये करते हैं इसको सोल्व। तो देखिए क्या होगा आंसर। मशीनी युग के जीने से हम लोग ज़िंदगी हमारी हम लोगों की ज़िंदगी आसान हो गई है। हर क्षेत्र में हमारी तरक्की हुई है, चाहे वह तकनीकी क्षेत्र हो, स्वास्थ्य क्षेत्र हो, शिक्षा क्षेत्र हो, जिसकी वजह से शारीरिक गतिविधियां कम हो गई। अब सारा काम मशीनों से हो रहा है, शारीरिक काम ही नहीं हो रहा। तो इसमें लाभ क्या है, समय की बचत होती है, घर से ही व्यवसाय हो जाता है। और हानियाँ क्या है, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ आ रही है क्योंकि प्रदूषण हो रहा है, गाड़ियाँ चल रही है, प्रदूषण हो रहा है ना, और बेरोजगारी की समस्या बढ़ रही है, है ना। तो ये क्या है सब, ये इसकी दिक्कतें हैं। पहले क्या थे, दस लोग सौ लोग ये काम करते थे, अब तो एक मशीन अकेली वो सौ लोगों का काम कर देती है, जिससे कि दिक्कत होती है, ठीक है। तो देखो स्वास्थ्य संबंधी, शिक्षा संबंधी, तकनीकी संबंधी जो क्षेत्र थे वहाँ पे हमने बहुत तरक्की भी की है, और लेकिन इससे शारीरिक गतिविधियाँ कम हुई है, जिसकी वजह से स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हुई है, बेरोजगार की समस्या हुई है, लेकिन समय की बचत हुई है, काम आसान हो गया है। ये भी लिख सकते हैं कि आसान हो गया है काम, कोई भी काम करना इस पहले पंखा पंखी से हम हवा करते थे, अब फ़ैन ऑन कर दो तो काम आसान हो गया है। ठीक है, अब हम करते हैं प्रश्न नंबर फोर। प्रश्न नंबर फोर देखो क्या कहते हैं, बदलू ने हार भी हार मानकर भी हार नहीं मानी, यह लेखक को कैसे पता चला? देखो लेखक को कैसे पता चला कि वो इतनी मतलब उसने ऐसा नहीं भी उसने दू, दूसरों को देखकर अपना व्यवसाय बंद करके उसने क्या कर दिया, कांच की चूड़ियाँ बेचना शुरू कर दिया और अपनी चूड़ियाँ कम कीमत पर बेचना शुरू कर दिया, ऐसा उसने नहीं किया। उसने हार मानकर भी हार नहीं मानी। तो आइए करते हैं इसका आंसर। तो देखिए प्रश्न नंबर फोर, क्योंकि कांच की चूड़ियों का प्रचलन होने से भले उसके लाख की चूड़ियों का काम बंद कर दिया हो, मतलब कांच की चूड़ियों का प्रचलन था तो चाहे उसने अपनी लाख की चूड़ियों का काम बंद कर दिया, लेकिन कांच की चूड़ियाँ बेचने का काम शुरू नहीं किया उसने। उसने ये नहीं किया अभी कांच की चूड़ियाँ शुरू कर दे या फिर अपनी चूड़ियों को सस्ते में नहीं बेचा उसने, उसने अपने मन की बथा को अपने मन में ही रखा, इसीलिए उसने हार मानकर भी हार नहीं मानी। तो आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.